हेलो सुनेटर्स, मैं आप लोग का स्वागा थे और आज की रेक्नियोश शुरू करते हैं टेक्नियोश देने का मज़ा ही कुछ और है मतलब ऐसा लगता है कि मैं आपसे बाते कर रहा हूँ एक अलगी connection होता है हमारे बीच में जब मैं टेक्नियोश देता हूँ मज़ा आता है anyways कल की वीडियो भी हमारी trending पर गए थी टेक्नियोश नहीं हमने जो Realme X2 का unboxing कर ला था वो भी trending पर थी तो बहुत बढ़ शुक्रिया चलो हो रहा है ट्रेंडिंग का सिलसिला फिल से शुरू हो रहा है anyways Realme Birds Air का unboxing हमने आठ डाला था दुपैर में 12 बज़े अगर आपने नहीं देखा है तो जा के देख लेना इस वीक बहुत सारी और काफी कमाल की unboxing सारी है उसके लिए आप stay tune करना कर्मा कर्म Tech News आज में लेगा गया हूँ विडियो पसनाएगी लाइक करना लाइक तो देते ही रहना और फटावट से आज की Tech News शुरू करते हैं तो बेले कबर की बात करते हैं शुरुबात करते हैं यहाँ पर एक कमाल की technology की बारे में जो 2020 में हमें बहुत सारे flagship smartphones में जो वो देखने को मिल सकती है और यह देखके मुझे ऐसा लग रहा है कि यह एकदम से आम हो जाएगा जैसे कि foldable smartphones शुरू होते 2020 में यह भी technology आपको बहुत आम देखने को मिलेगी Ultra Sense Systems यह एक startup है California based company है वैसे फिलाल के लिए उनको जपान की बड़ी company ने acquired के लिए है उन्होंने दोस्तो एक ऐसा sensor develop किया है जिसको ultrasonic sound waves भी बोलते है इसके दुआरा क्या होगा कि जो smartphones होगे आगे चलके ऐसे smartphones आएंगे जिन में physical buttons नहीं होगी जैसे कि volume buttons, power button physical है वो नहीं होगे जो phone के जो frames होते है उनके अंदर ही ये sensor लगाया जाएगा सिर्फ आप उपर की तरफ ही touch करके उनको काम में ले सकते है जैसे कि चाहे फिर वो metal में क्यों ना हो steel में, aluminium, plastic में क्यों ना हो ये सब के अंदर काम में लिया जा सकता है तो ये technology दुआरा दोस्तों आगे चलके जो physical buttons होगे उनको eliminate कर सकते है और phone के frames के अंदर ही ऐसे sensors आएगे जिनको सिर्फ swipe करके टच करके, volume या power button में आप जो वो उसको इस्तेमाल कर सकते है कुछ ऐसी technology होगी वैसे, Mimix Alpha है, Vivo का next 3 something जो phones आए थे, उनमें तो था ही लेकिन वो display के ऊपर था, ये आपको frames में मिलेंगे ऐसा sensor उन्होंने डेवलेफ किया है ball point जो pen होती ना, उसके size का ये sensor जो बहुत ही जादा छोटा है देखते हैं दोस्तों, वैसे क्या आप favor करते इन तरीकी की technology के लिए या आप physical pregnancy prefer करते आप मुझे comment करके बता सकते है तो यहाँ पर दोस्तों, इंडिया के अंदर हम सभी लोगों को बता है के cities में तो हमें internet connectivity काफी अच्छी मिलती है लेकिन अगर आप rural areas में जाते गाउं वगरा में जाते तो वहाँ पर broadband connectivity जो लगवाएंगे जी हाँ, 7 लाग करोड रुपे का इसमें investment होगा और 2022 तक जितने भी जो villages इंडिया में उनमें ये connectivity होगी जिससे वहाँ पर internet हमें जो देखने को मिल सकता है और 50 MBBS की speed भी वो लोग जो वो provide करेगे, मतलब up to 50 MBBS की speed provide करेगे मतलब 30,000,000 km तक जो optical cables लगवाएंगे और उसके बाद जाके ये सारे towers और बहुत सारे चीज़े होगी, anyways बताया जरे के एक tower लगेगा, उससे 1000 population जो वो cover होगी, ऐसा करते करते, पूरा 2022 तक जितने villages से वहाँ पर plan है कि broadband लगा के सारे लोगों को internet connection मिले, वैसे ये plan बहुत ही अच्छा है, अगर ने successful होता है, तो सिर्फ cities में ही नहीं हमें villages में भी internet connectivity देखने को मिल सकती है, वैसे मुझे अच्छा लगा वैसे क्या आपको अच्छा लगा है, आप मुझे comment करके बता सकते हैं, तो यहाँ दोस्तों Huawei की तरफ से खाबर आ रहे हैं, और Huawei की जो upcoming P-series flagship smartphones होंगे P40 या P40 Pro आप बोल सकते हैं, P30 और P30 Pro जो आए ते हैं, अब दोस्तों ये March के महिने में अगले साल 2020 में जो वो आने वाले हैं, Huawei के CEO Richard Yu, उन्होंने खुद इसको confirmed कर लिया है, तो Huawei की जो upcoming flagship phones होंगे, या फिर P40 Lite भी आ सकता है, P40, P40 Pro, P40 Lite, यह सारे चीज़े आपको March 2020 में मिलेंगे, Huawei Mate 30, Mate 30 Pro उन्होंने इंडिया में लॉच्च नहीं किया है, वो अल्रड़ी आ चुके, क्योंकि Google Play Services के लफड़े, इस वज़े से नहीं लाया पता नहीं, P40 Series हमें इंडिया में देखने को मिलेगी या नहीं मिलेगी, लेकिन एन्वेस साथ में यह भी है, दोस्तों के Huawei का Mate X S, Mate X, जो Foldable phone आया था नहीं का, अभी Mate X S भी आएगा, जिन पर काम चल रहा है वो भी आपको अगले साल जो वो देखने को मिलेगा अभी इंडिया में हमें foldable phone Huawei का नहीं मिला तो Mate X S कब हमें देखने को मिलेगा इसके बारे में भी कुछ नहीं पता है, वैसे आपको क्या लगते है दोस्तों, Huawei के phones में आपको interest है, नहीं है, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों, इंडिया के अंदर हम सभी लोगों के लिए वैसे काफी बुरी ख़बर है और जैसे कि हमें बता है कि जीओने आप सभी लोगों को non-जीओ नेट्विक पर कॉल करते थे, तो मिनिट छे पैसा जो वो चार्ज करना शुरू किया था, उसके बाद एडल वोड़ाफोन ने भी सीक्रेटली इसको शुरू कर दिया था अब ये उन्होंने वॉलिंटरिली मतलब परसनली तो नहीं किया था, ये ट्राई के शिफ्ट कर दिया गया, मतलब और एक साल तक आपको जियो, एटल, वोड़ाफोन के अगर आप सिम कार्ड यूज करते हैं और नॉन नेट्वर्क पर कॉल करते हैं तो आपको एक मिनिट का छे पैसा देना ही पड़ेगा जो अभी रिसेंटी उनों ने किया था वैसे लग रहा था कि जन्वरी तक होगा 2020 तक लेंगे वैसा नहीं है क्योंकि पहले बाते हो रही थी, आप ट्राई ने उसको एक्स्टेंट कर दिया, तो प्रॉपर प्रियोर फ्री कॉल्स आपको नहीं मिलेंगे जो ऐसी खबर निकल कर आ रही है वैसे अब ये प्लांस भी उन्हों में बढ़ा दिये 30-40% उसको और expensive कर दिये तो मुझे पता नहीं, इंडिया वोल्ल का सबसे चीप था डेटा और कॉल प्रोवाइट करने में और बार बार दोस्तों, WhatsApp से रिगारिंग जब भी ऐसी खबर आती है ना तो मैं confused हो जाता हूँ और मुझे लगता है WhatsApp पे ऐसा क्यों हो रहा है बार बार WhatsApp बहुत ही secure platform माना जाता था लेकिन अब दोस्तों, एक ऐसा malicious bug यहाँ पर WhatsApp पर देखा गया है यह एक checkpoint researcher से उन्होंने इसको notice किया है WhatsApp का 2.19.338 वाला जो version है इसमें ऐसा बताया है जारे कि जो cyber criminals से वो WhatsApp का जो group है ना उसके अंदर जो message आप भेचते हैं उसको intercept कर सकते हैं चेंज कर सकते हैं और फिर आपको उसके द्वारा malicious message दिखा कि आपका WhatsApp क्रेश कर सकते हैं फिर साथ में जितने लोग अंदर group में उनके साथ यह वो same चीज जो वो कर सकते हैं ऐसा malicious चीज जो WhatsApp के group में जो वो देखा गया है यह जो checkpoint researchers से इन्होंने WhatsApp को उसके बारे में बताया तो WhatsApp ने उसको 2.19.58 वाले version में fix कर दिया तो अगर आपके पास ये वाला version है 2.19.58 तो आप safe है अगर पुराना वाला version है तो आप गड़बड़ी में है आपको जाके update करना पड़ेगा मुझे समझ नहीं आता दोस्तो इतना बड़ा platform इतने billion users ऐसे bucks को कैसे वो लोग गूमने देते जब तक ये लोग research वाले बताते नहीं है तब तक ये तो गूमते रहता है जाईए अपडेट कर लीजी और अपने आपको बचा लीजी तो यहाँ पर दोस्तों एक बहुत ही weird और थोड़ी सी funny ख़बर यहाँ पर निकल कर आ रही है जहाँ पर रशिया के जो प्रेसिडेंटे लैडेमिल पुटिन आपको तो पता ही हो उनके बारे में इनकी जो office है न दोस्तों वहाँ पर जो computer से उनमें अभी भी Windows XP चलता है पता चल रहा है कि उन्होंने ऐसा बता है कि Windows 10 भी जो है वो भी कोई कमनी है इसलिए उन्होंने अपडेट नहीं क्या कि उसमें भी बहुत सारे रफ़ड़े होते हैं हो सकता है दोस्तों उनको एक डर भी होके वाई Windows 10 लेटिस्ट अपडेट है अपडेट पर अपडेट आता होगा और फिर Microsoft और US मिलके कहीं पाई ना करते हो यह भी एक रिजन हो सकता है तो यहाँ दोस्तों रियल्मी की तरफ से खाबर आ रही है वैसे दो खाबरे आ रही है और पहले खाबर की बात करें तो रियल्मी का एक unknown model number यहाँ पर एक IMEI LISTING website पर जो वो लिश्ट हो करा चुका है RMX2075 पहले ऐसे model number रियल्मी की कोई phones में जो वो देखा नहीं गया है मुकुल शर्मा ने इसको tweet करके बताया है और ऐसा बताया जारे कि शायद से यह Realme X50 Pro या फिर Realme 6 Series जो वो हो सकती है अब हमें नहीं पता यह क्या है देखके लग रहा है शायद से Realme 6 Series हो सकता है जो इस model number के साथ में लिश्ट हुआ है और मैंने आपको Realme 6 की सबसे पहले अपने टेक्नूस में लीक्स दिया था Realme 6 में Snapdragon 710 6000 गैमिज की बैटरी और Realme 6 Pro में Snapdragon 730 वगरा के प्रोसेसर हो सकते है वो भी एक लीकी थी लेकिन सबसे पहले आपको मैंने बताया था यह बिस देखते है मुझे शौर नहीं RMX2075 यह कौन सा Realme का फोन होगा मुझे लगता है अभी Realme को थोड़ा सास लेनी के जरूरत है उसके बाद कोल्ड हो कि फिर फोन लॉंच करना अच्छे लगा अतार पागलों की तरह फोन लॉंच कर रहे है वैसे दोस्तों लगे हाथ तो Realme UI के पहली बार कुछ हमें लाइफ जो वो फोटोस देखने को मिल रहे है आप देख सकते हैं यह भी मुकल शर्मा नहीं शेर किया है आपको जो ब्लू आइकन्स वाले जो चीज़े दिखरी है वो Realme UI है और राइट में देखेंगे वो Colorverse 7 है तो यहाँ पर इस से पता तो यह फर्क नज़रा रहा है वैसे क्या लगता है दोस्तो अच्छा लगा बुरा लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं तो यह मतलब शाओमी के दरफ से काफी इंटरेस्टिंग ख़बार आ रही है और शाओमी ने यहाँ पर एक नया पेटेंट फाइल किया है जहा आप उसको लेट से खीच कर पुल करके एक नया टैबलेट जैसा स्माफोन मतलब टैबलेट इसको बना सकते हैं रियर कैमरा भी आपको इसमें दिखाई दे रहें और सामने आप देखेंगो आपको फ्रंट कैमरा भी दिख रहा है तो यह जो कॉंसेप्ट यह काफी कूल किया है मुझे लगता नहीं बहुत जल्दी आएगा लेकिन अच्छा लग रहा है वैसा आपको अच्छा लग रहा है जरू से आप मुझे पता सकते हैं क्या आपको बता है कि तोस्तों सैमसंग ने एक टाइम पर ऐसा क्लेम किया था कि उनके जो गेलक्सी स्मार्टफोन ओन से जो यूजर से जो फोन यूजद करते हैं उनके पास कोई राइट्स नहीं है और कोई ऑथारिटी नहीं है कि वो उनके फोन में अगर आग लगती है तो वो सैमसंग को सू कर दे ऐसा एक इमसंग में किया था को आज के लिए निस पसंद हैगी मतलब सिर्फ टच करके ही आप उनका काम ले सकते जिया